अजय कुमार जी सवाल पूछ रहे हैं कि sarpanch ka faisla कोर्ट में मान्य होता है अगर सरपंच गलत फैसला करे तो। देखिए, बात है कि गलत फैसला करे तो सरपंच जो है एक बेसिक लेवल है जो ग्राम पंचायत में बनाया गया है ताकि आपका सही तरीके से फैसला हो सके। अगर मान लेते हैं गलत फैसला किया गया है तो उसके ऊपर बहुत सारा प्रक्रिया है। कानून अगर बात करें तो उस, उसके ऊपर बहुत सारा ऐसा कानून है जो अगर आप चाहें तो sarpanch ka faisla मान सकते हैं, नहीं तो नहीं मान सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो उसके लिए और ऊपर अधिकारी जो है कोर्ट हैं और जो भी न्यायालय हैं। तो रही बात जो फैसला किया जाता है, देखिए मान लेते हैं एक होता है कि आपने फैसला को एक समय मान लिया, ठीक है, आप अब सरपंच के द्वारा फैसला किया गया, आप उसको मान लिए। अब मान लेते हैं जमीन संबंधित बंटवारा का फैसला हो या हिस्सा संबंधित फैसला हो, और उस आधार पे जो कागज़ तैयार किया गया उस आधार पे अगर बात करें और उसके आधार पे आप गए और उसका जो जमीन संबंधित जो दाखिल खारिज है उसी समय आपने करवा लिया, जमाबंदी अलग करवा लिए। अच्छा, अब देखें कि अब ये चीज़ अब समझने वाली बात है कि आप उस पेपर के आधार पे जब वो पेपर तैयार हो गया, आप कुछ दिन के बाद उसका एक पे अपना जो है अलग कानूनन बंटवारा उसका मान्यता दे, देते हैं। और एक लंबे समय के बाद अगर बात करें 20 30 40 साल बाद आपके वंशज उसको जो है एक तरह से अनवैलिड करार देंगे, ठीक है, अगर वो गलत उसको करार देंगे तो वो चीज़ गलत हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, अगर वो गलत साबित होता है, ठीक है, जैसे क्या होता है कि सही तरीके से नहीं किया गया, बराबर नहीं दिया गया जमीन जो भी है, उस तरह का कोई भी मामला होता है तो न्यायालय में तो ये जो है बिल्कुल वो चीज़ पे जो है सुनवाई होगा और वो चीज़ वहाँ पे ये सरपंच का भी फैसला जो है वो कोर्ट में आप चैलेंज कर सकते हैं कि आपको बराबर नहीं दिया गया, ठीक है, तो ये चीज़ होता है। लेकिन अगर ये बात करंट में है तो आप चाहें तो नहीं मान सकते हैं। रही बात लेकिन कोर्ट में फैसला, तो बिल्कुल अगर वो सब भी तो देखा जाता है कि खतियानी जमीन है या रजिस्ट्री जमीन है, जिस पे भी फैसला हुआ है वो बराबर किया गया नहीं किया, किस आधार पे किया गया, उस पे फिर अलग-अलग लोगों का बंटवारा हुआ, जमाबंदी कायम हुआ, अलग-अलग जो है रसीद लोगों ने कटाना शुरू कर दिया, भाइयों ने कटाना शुरू कर दिया, या जो भी जिनका भी विवाद हो, वो सारा जो भी है फैसला तो वो बिल्कुल कोर्ट में एक पेपर के तहत कुछ समय के लिए अगर वो है मान्य होता है। लेकिन अगर वो देखने के बाद ऐसा लगता है कि वो गलत तरीके से किया गया है तो वो फैसला टूटता भी है, रद्द भी होता है। तो गलत फैसला करता है तो ऐसा नहीं है कि वो चीज़ एक तरह से वो वैलिड रहता है, उसको कभी भी आप कैंसिल करवा सकते हैं। अगला सवाल देखिए, यहाँ पूछ रहे हैं विजय जी पूछ रहे हैं कि सर मेरी ज़मीन गलत तरीके से प्रॉपर्टी डीलर ने कब्जा करके दूसरे को बेच दिया, प्रॉपर्टी डीलर कोरोना से मर गया, कैसे प्रॉपर्टी वाले जो है वापस मिलेगी? सीधी सी बात है, अगर आपकी ज़मीन मिलेगी, सीधी सी बात है, अगर आपकी ज़मीन है वो और प्रॉपर्टी डीलर के द्वारा बेचा गया है तो ज़मीन आपके नाम से है या नहीं, वो ने, उन्होंने अपने अपने इस बात को स्पष्ट नहीं किया।
कि वो ज़मीन अभी वर्तमान में किसके नाम से है। अगर आपके नाम से है और फर्जीवाड़े तरीके से रजिस्ट्री की गई है, बहुत ऐसे धाराएं हैं जिसको लगा के जो है उस ज़मीन का रजिस्ट्री को जो है रद्द किया जा सकता है। आप चाहें तो जिला अधिकारी कोर्ट में इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और उसको जो है रजिस्ट्री को कैंसिल करा सकते हैं, ठीक है। और अभी फिलहाल प्रॉपर्टी डीलर जो है सिर्फ जो है वो जिसको भी बेचा है, अभी आपकी प्रॉपर्टी जिसके पास है आपको उसको जो है तरह से वहाँ पे नोटिस करना होगा कि आपने वो ज़मीन जिस जिसने वो ज़मीन को बेची और जिसने वो ज़मीन को खरीदी, दोनों पार्टी को नोटिस करना पड़ेगा कि उनको बेचने का अधिकार किसने दिया, ठीक है। तो बहुत तरह के चीज़ हैं, लेकिन आप भी कागज़ से अगर दुरुस्त रहेंगे तभी ऐसा कर सकते हैं। अगला सवाल है कि सर जी जो है मैं सारा वीडियो देखता हूं लेकिन मेरा जो है मकसद नहीं मिल रहा है सर। सर जी जो है अम्मी माँ के नाम से ज़मीन एक बेटा बेच लिया है, बाकी सबको छोड़कर इसका क्या उपाय होगा? देखिए, अगर मान लेते हैं माँ के नाम से ज़मीन है और उसको एक बेटा बेच देता है, ठीक है, तो इसमें वो बेटा सारा जो है ज़मीन सारे भाई का हिस्सा बेच दिया, तो इसमें विलंब ना करते हुए सबसे यहाँ जो है उस पर आप केस फाइल कर सकते हैं। देखिए, सबसे बात है कि इसमें जो जो बेचा होगा, मतलब जो भी रजिस्ट्री हुआ, इसके लिए आप चाहें तो डीसीएलआर कोर्ट में भी जा सकते हैं और आगे जो भी कोर्ट है उसमें तो आप जा ही सकते हैं। तो डीसीएलआर कोर्ट में भी आप जो है उस पार्टी को जो खरीदने वाला है और जो आपके भाई हैं उनको आप नोटिस करेंगे कि आपने उनका भी ज़मीन जो है हिस्सा बेच लिया। आप चाहें तो मामला को सिविल में ले जा सकते हैं, है ना। यहाँ भी सही तरीके से जो है प्रक्रिया थोड़ा लगेगा, लेकिन यहाँ पे जो है वैलिड तरीके से जो है आपका, या आप चाहें तो पार्टीशन भी इसका कर सकते हैं, पार्टीशन सूट भी फाइल कर सकते हैं, इसमें आपको खर्च भी बहुत कम लगेगा, ठीक है, अगर बिना आपका हिस्सा निकाले हुए जमीन जो है बेच दिया गया तो। अगला जो सवाल है पूछ रहे हैं, नमस्कार सर, मेरा नाम जो है आशीष कुमार है, मैं झारखंड डिस्ट्रिक्ट से हूँ। जिस जैसा वीडियो में बोला सर की प्रॉब्लम मेरा फादर के साथ हुआ है, जैसे जिसमें मेरे दादा पापा खेती करते थे, जो आज जो है गोतिया लोग नहीं करने दे रहे हैं। क्या करें सर, हम लोग गरीब हैं और मेरे गोतिया लोग अमीर हैं। देखिए, इसमें जो कानून होता है उसमें कहीं ना कहीं अगर बात करें तो गरीब और अमीर ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन कानून से संबंधित जो भी प्रक्रियाएं हैं और जो भी बेसिक कॉस्ट है वो ज़्यादा खर्च भी नहीं होता है। हाँ, वकील पे डिपेंड करता है कि आपके वकील किस लेवल के हैं। हाँ, अगर आपका मामला सही है, जैसे आप जो है मामला सही है तो आप ज़रूर जो है इसमें आगे बढ़ेंगे। अब रही बात की आप उस पर खेती करते थे, तो जो भी आपकी पैतृक संपत्ति है उसमें आपका समान अधिकार होगा, ठीक है। और अगर उसका कोई सही तरीके से बंटवारा नहीं है तो आप उसके लिए जमीन पे पार्टीशन सूट कर लीजिए। इसमें बहुत कम खर्च लगता है और इसमें जो पूर्वज का खतियान है उसके आधार पे जमीन का पूरा पूरा हिस्सा बराबर किया जाएगा। इसमें अगर आपकी कुछ ऐसी जमीन है जो आपको लगता है कि वो कीमती जमीन है, आपको भी हिस्सा मिलना चाहिए, तो आप ये चीज कोर्ट में लिखित दे सकते हैं, आपको भी उस जमीन में जरूर हिस्सा मिलेगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पूछ रहे हैं सर दादाजी के नाम से जो है वो पूर्वज से बना हुआ खतियान है जिसका लगान रसीद 1960 से 17 तक जो है प्राप्त है, है ना। मेरे जो है वो यहाँ देखिए, सबसे पहले अगर आप दादाजी के नाम पर पूर्वज से बना हुआ खतियान है, देखिए अगर आपका 1905, 1908, 1900 होगा, 1901 जो भी आपका खतियान होगा, अगर वो खतियान में भी आपका जम, जमीन है और जो कि आपका 1960 से चलता आया है, तो आपको आगे चल के कहीं भी किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अगर 1905 में किसी और का होगा और आपका 1960 में हो गया, अधिकारों अधिकारी के द्वारा अगर आपको डिग्री दे भी दिया जाएगा तो भी अगर न्यायालय के द्वारा जो है ये सही जो अगर जमीन होगा जिसका मालिकाना हक होगा वो 1905 वाले का ही होगा। अगला सवाल है कि पांच भाई को दान में जमीन मिला था, लेकिन जो है बड़ा भाई अपने हिस्सा जो है वो आ, पर आ, जो है पर नील है ना, मतलब बाकी जो है एक नहीं करवाता, बाकी भाई एक भाई के नाम पे करवा देता है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे लगा देता है और वो बड़े का जो है मृत्यु हो जाने के बाद उनके वंशज जो है वहाँ वगैरह जो है वो जमीन पे अपना हिस्सा मांगते हैं, तो क्या उसका हिस्सा बनता है उसमें? देखिए एक होता है कि मतलब जो जो भी उनको दान में मिला, मान लेते हैं ये टुकड़ा दान में मिला और इसमें अब जो है पांच हिस्से टोटल लगेंगे, ठीक है, पांच हिस्से टोटल आप समझ सकते हैं। लेकिन एक हिस्सा मान लेते हैं इनको मिल गया, ये डबल हिस्सा हो गया। अगर ये कोई लिखित तरीके से, जो लिखित प्रक्रिया हम उसको बोलते हैं जो कानूनी तरीके को Follow करता है। एक होता है कि इस तरीके का एक कागज बना देना जो हम आपको चलो लिख के दे देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मतलब जिस टाइम आप वो कर रहे हैं उस समय भी नियम प्रक्रिया जो है पहले से बनाया हुआ है कि आपको कैसे जमीन किसी को देना है। अगर आप उसको Follow नहीं करते हैं तो बाकी जो जमीन है वो कागज जो है आपका अगर अनवैलिड है, वो कोई मान्य नहीं होगा, तो बाकी ये जो है अगर बात करें इनका जो जमीन है उसका ये चारों हिस्सा आपको कानूनन ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ये पेपर जो है इनका सही तरीके से बना हुआ है, है इनको जो जमीन मिला हुआ वो सही तरीके से मिला हुआ है, तो फिर आप उसको वापस नहीं ले सकते हैं।
अगला सवाल है कि अगर जमीन को जो है गलती तरीके से कोई जो है कागजात बना लेता है और रजिस्ट्री ऑफिस में भी कागजात शो कर रहा है तो उसमें उस जमीन की रजिस्ट्री नहीं किया हो, उस कागजात को कैसे डिस्पोज करें जा सकता है। एसडीओ के यहाँ उस कागजात को जो है जांच के लिए जो है भेज सकते हैं। नहीं, इस जो है बिल्कुल आप जो है उसमें कर सकते हैं, या ऊपरी अगर आप बात करें तो आप जो है एस एस डी एम के पास भी इसके संबंधित केस को फाइल कर सकते हैं। ठीक है, आप डीसीएलआर के संबंधित भी कर सकते हैं अगर आपको कागजात से संबंधित वेरीफाई करना है तो। कोई भी बहुत ये है विवाद अगर है, देखिए आप एसडीएम के पास जो है बिल्कुल जा सकते हैं और वहां पे अगर चाहें तो उसको जो है डिस्पोज करा सकते हैं। बाकी और न्यायिक प्रक्रिया बहुत सारी है जिसको, जिसके तहत आप उसको कैंसिल करा सकते हैं। अगला सवाल है कि जो है यहाँ पे दाखिल खारिज रिजेक्ट किया जिसमें कि जो जमीन बेचा है उसका घर पे जो है झगड़ा चालू है और इसके लिए जो है एप्लीकेशन डाल दिया जिसके कारण रिजेक्ट कर दिया है, अभी क्या करना पड़ेगा प्लीज बताइए सर। नोटिस में जो है वो वहाँ पे जो लाइन है वो लिखा है कि राजस्व कर्मचारी का जो है मतंक हाँ वो क्लाइंट से जो है बाहर है, रैयती जो है खेत की भूमि है, है ना, और दखल कब्ज है जो भी है। देखिए अब इसमें जो समझने वाली बात है कि अगर आपका दाखिल खारिज जो है जमीन का रिजेक्ट कर दिया जाता है तो एक तो होता है कि उसका परिवार में विवाद है, उस, उस दाखिल खारिज के अगेंस्ट जो है, अब जमीन मान लेते हैं गलत तरीके से बेचा गया है तो ऐसा नहीं है कि फिलहाल दाखिल खारिज जो है अगर आपका रिजेक्ट कर दिया गया है तो या तो पूरी अगर गलत तरीके से बेचा गया ये अगर वेरीफाई हो जाएगा तो फिर दाखिल खारिज तो होगा ही नहीं। लेकिन अगर आपका लगता है कि आप सही तरीके से बेचा, मान लेते हैं दो तीन भाई है परिवार में, जमीन उसी के हिस्से का था, जमीन उसी के दखल में था और उस जमीन को बेचा गया और उसके बाद जो है कुछ लोग उसमें सपोर्ट भी किए, अब अगल अगल बगल के लोग जो है खतियान से संबंधित जो है इंफॉर्मेशन लगा के उसको रिजेक्ट कराना चाहते हैं, तो फिलहाल इसके लिए आपको जो है पहले सीओ साहब से ही मिलना चाहिए और बात करनी चाहिए कि आगे की प्रक्रिया के लिए। और अगर ऊपरी अगर बात करें है ना, तो आप उसको उसके लिए उसके अगेंस्ट जो है आप डीसीएलआर कोर्ट में भी आवेदन कर सकते हैं। अगला सवाल है कि मेरे दादा की मृत्यु के बाद जो है पैतृक जमीन को दूसरे लोगों ने 40 वर्ष पूर्व उनके नाम करवा ली, सर जमीन वापस लेने के लिए कहाँ केस दायर करें? सबसे बेस्ट रहेगा सिविल कोर्ट में। अगर सिविल कोर्ट में अगर मामला है कि कोई अपने नाम पे करवा लिया है, हो सकता है दखल भी कर लिया होगा, तो उस केस में आप सिविल कोर्ट में जो है आप केस दायर कर सकते हैं। हाँ, लेकिन आपका जो पैतृक जमीन है, पुराना जो कागज है वो आपके पास मौजूद रहना चाहिए, वो भी ओरिजिनल।
अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि सर आ, मेरा ज़मीन का जो है खतियान किसी और के नाम से हो गया है और वह ज़मीन मेरे कब्जे में है और उस उसका रसीद हम जो है कटाते हैं, उसका जो है उसका वह जो है उसका वाला भी हमारे दादाजी के नाम से है, ठीक है, दावा कर रहा है तो बताइए कि हम क्या करें। देखिए, सबसे बड़ी बात है कि ज़मीन का खतियान अगर किसी और के नाम पे हो गया है तो आपको इस पर टीएस फाइल कर देना चाहिए और आप उसका रसीद क्यों कटा रहे हैं, ये भी एक गलत तरीका हो गया कि आप उसका और लगान शुल्क जो है पे कर रहे हैं। टीएस फाइल करेंगे, अगर जो दावा करते हैं उनको नोटिस भेजा जाएगा, नोटिस में पूछा जाएगा कि आपके पास क्या पुख्ता प्रूफ है कि ये जमीन। दूसरी बात है, दखल तो आपको किसी भी हालत में नहीं छोड़ना है, फिलहाल मामला कोर्ट में जरूर ले जाइए। इससे क्या होगा कि जो जमीन संबंधित सर्वे है वो टूट जाएगा और फिर आपके नाम से जमीन का सब कुछ कायम हो जाएगा, तो आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा और ना ही वो कभी दावा भी कर पाएगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर लें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।